हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल urvashis blog में। तो फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ पोहा कटलेट। इसके लिए मुझे चाहिए ये पोहा। फ्रेंड, आप देख सकते हैं ये पोहा मैंने दस मिनट पहले इनको धुल के और इस तरीके की जाली में निकाल के रख दिया ताकि इसका पानी अच्छे से निकल जाए और थोड़ा बहुत जो पानी रह जाए वो पोहा अच्छे से एब्जॉर्ब कर लें। और फ्रेंड, इसके लिए ये मैंने लिए हैं आलू, ये मैंने बॉईल करके इनको छील के लिया है। और अब इसके लिए मुझे इसे फ्राई करने के लिए ऑयल की ज़रूरत होगी। फ्रेंड, ये मैंने कॉर्नफ्लोर लिया है, ये हरी मिर्ची, हरी धनिया, नमक आप स्वादानुसार ले सकते हैं। और ये मैंने कुछ मसाले लिए हैं, जैसे ये हमारा जिंजर है। फ्रेंड, अगर आप गार्लिक पसंद करते हैं तो आप इसके साथ गार्लिक भी ले सकते हैं, आप जिंजर गार्लिक पेस्ट बना सकते हैं। फ्रेंड, ये मैंने लाल मिर्ची पाउडर लिया है, ये हमारा धनिया पाउडर है और ये हमारा गरम मसाला है, ये आमचूर पाउडर है। फ्रेंड, अगर आपको प्याज लहसुन खाना पसंद है तो आप इसके साथ प्याज और लहसुन भी ले सकते हैं। जैसा कि मैंने बताया कि आप अदरक और लहसुन का पेस्ट बना के ले सकते हैं, ठीक है। इसी तरीके से आप प्याज को बारीक चॉप करके उसको भी ले सकते हैं, पर मैं यहाँ पर प्याज और लहसुन नहीं ले रही हूँ। तो आइए फ्रेंड, स्टार्ट करते हैं। इसके लिए सबसे पहले मुझे ये पोहा ले लेने हैं। तो फ्रेंड, ये मैंने पोहा एक जार में कर लिया है। और अब तो फ्रेंड बारी आती है अब आलू की। तो आलू को मैश कर लेना है। आप चाहें तो इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। और फ्रेंड, अब इस आलू को भी पोहा के साथ मिक्स कर देना है। इन सारे मसालों को भी इसमें मिक्स कर देना है। फ्रेंड, इसी तरीके से इस हरी मिर्ची को डाल देना है, हरा धनिया और ये नमक।
और फ्रेंड, अब मैं ये कॉर्नफ्लोर को डाल रही हूँ। इसको थोड़ा डालना है और थोड़ा सा छोड़ देना है। इस तरीके से मैंने चुटकी भर डाला है और इसको मैंने छोड़ दिया है। फ्रेंड, अगर आप प्याज डालना चाहते हैं तो आप इसमें प्याज को भी मिक्स कर लें। मैं अभी इसमें प्याज मिक्स नहीं कर रही हूँ। और अब इस तरीके से इसका डो बना के रेडी कर लेना है। देखिए फ्रेंड, हमारा डो बनके रेडी हो गया है। अब फ्रेंड, मुझे इस तरीके से ये एक चम्मच ऑयल मैं डाल रही हूँ। मैं यहाँ मस्टर्ड ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आपके पास आप कोई भी वेजिटेबल ऑयल ले सकते हैं या फिर आप जो भी ऑयल खाना पसंद कर रहे हैं, मूंगफली का तेल या कुछ भी आप उसको ले सकते हैं। फ्रेंड, हमारा डो रेडी हो गया है। तो अब मैं इस तरीके से इसको ढक के साइड में रख देती हूँ। फ्रेंड, अब जो मैंने ये कॉर्नफ्लावर छोड़ा था इसको इस तरीके से एक पॉट में कर लेते हैं। फ्रेंड, ये मैंने एक कटोरी से थोड़ा सा कम लिया है। देखते हैं अब इसमें कितना पानी लगता है। इसको ज़्यादा पतला नहीं करना है। फ्रेंड, अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसकी जगह मैदा भी ले सकते हैं। देखिए फ्रेंड, इसको मैंने इस तरीके से कि थोड़ा पतला सा घोल बना के रेडी कर लिया है। फ्रेंड, अब मैं इसमें धनिया पाउडर, मिर्ची पाउडर डाल देती हूँ। अगर आपको ज़्यादा तीखा पसंद है तो आप इसमें मिर्ची पाउडर बढ़ा सकते हैं। और ये मैंने काली मिर्च मोटी पिसी हुई ली है। और अब ये नमक स्वादानुसार डालेंगे।
फ्रेंड, इस तरीके से मुझे कॉर्नफ्लोर का घोल बना के रेडी कर लेना है। अब मैं इसको साइड में रख देती हूँ। और फ्रेंड, अब मैं ये कढ़ाई रख देती हूँ। ये कटलेट फ्राई करने के लिए मैं ये कढ़ाई रख रही हूँ और अब इसमें मैं ऑयल ऐड कर देती हूँ। चलिए फ्रेंड, तो अब मैं अपना ये डो उठा के देखती हूँ। हम्म अब इसकी हम लोगों को कटलेट बना के रेडी कर लेनी है। इसके लिए फ्रेंड हैंड में थोड़ा सा ऐसे ऑयल लेना है और देखिए फ्रेंड, इस तरीके से मुझे इसे अपने अकॉर्डिंग कोई भी शेप दे देनी है। आप चाहें इसको स्क्वायर शेप दे सकते हैं, आप इसको कोई भी शेप इस तरीके से कोई भी शेप आप इसको दे सकते हैं। फ्रेंड, इसको ज़्यादा मोटा नहीं रखना है। अगर आप इसको ज़्यादा मोटा कर देंगे तो ये क्रिस्पी नहीं होगा। इस तरीके से बना के अब रेडी करके रख लेना है। देखिए फ्रेंड, इसी तरीके से मुझे सारी कटलेट बना के रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड, इसी तरीके से मैंने सारी कटलेट बना के रेडी कर ली हैं और अब इनको फ्राई करना बचा हुआ है। फ्रेंड, अब इसको भी एक बार मिला लेते हैं, क्योंकि ये कुछ देर रखने से तली में नीचे जम जाता है, तो इसको एक बार मिक्स करना ज़रूरी है। और फ्रेंड देखते हैं हमारा ऑयल गर्म हो गया है। इसमें थोड़ा सा लेके एक बार इसमें डाल के देख लेते हैं। अगर ये तुरंत इस तरीके से ये तुरंत ऊपर आ जाता है, इसका मतलब हमारा ऑयल सही गर्म हो चुका है। तो फ्रेंड, अब इसमें से एक एक कटलेट को उठाते जाना है और इसमें डिप करना है। इस तरीके से इस तरीके से डिप करना है और इसको ऑयल में फ्राई कर लेना है। इस तरीके से इस तरीके से सारी कटलेट को डिप करते जाना है और फिर फ्राई कर देना है। फ्रेंड, इसको ब्राउन होने तक तलते हैं।
इस तरीके से एक एक कटलेट को करके पलटते जाना है और इनको करारा होने तक फ्राई कर लेना है। तो फ्रेंड, हमारी कटलेट गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं और अब इनको निकाल के रख लें। देखिए फ्रेंड, कितनी क्रिस्पी बनी हुई है ये हमारी कटलेट। इसी तरीके से सारी कटलेट बना के रेडी कर लेना है। तो फ्रेंड, हमारी सारी कटलेट बनके तैयार हो गई हैं, आप देख सकते हो। फ्रेंड, ये बहुत ही जल्दी बन जाने वाला नाश्ता है और इसको आप बच्चों के टिफ़िन के लिए बना सकते हैं या फिर सुबह नाश्ते में बना सकते हैं, शाम को स्नैक्स की तरह बना सकते हैं। फ्रेंड, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि हमारे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी है, घर में ट्राई करें।